मंदिर बनवा दिया तो एहसान किया, पूरे मंदिर पर तुम्हारा अधिकार रहेगा। और चंपत रायवा चोर, चंदा चोर, बकवासबाजी किए जा रहा है, ढोंगी है सब, देश के गद्दार हैं, देश के दुश्मन हैं, समाज के लिए कोढ़ है, कलंक है।
जिसकी राजनीति पूरी की पूरी धर्म और मंदिर मस्जिद पे टिकी है, मुद्दों के आधार पर राजनीति जिसकी नहीं है वह केंद्रित करता है और बवाल करा। लेकिन जिस तरीके से 22 तारीख को नंगा सड़कों पर तांडव किया गया है और हर शहरों में किया गया है, गांव तक इनके कुछ लोग, आप उसको सौहार्दपूर्ण से मना, मनाओ ना, कौन मना कर रहा है, कौन मना कर रहा है? लेकिन गुंडाई करके मनाओगे, किसी को टारगेट करके मनाओगे तो आपका धर्म यही कहता है कि उसकी मस्जिद पर ले जाकर आप वो झंडा टांग दो। यही दिख, ये, ये तो सीधे सीधे गुंडई हो रही है और संघ द्वारा और भाजपा द्वारा प्रायोजित गुंडई हो रही है। आपको इस देश में नफरत फैलाकर राजनीति करनी है, धर्म के नाम पर राजनीति करनी है। 24 का चुनाव सामने है, आपको टारगेट करना है, हिंदू मुसलमान करना है, देश में जाति और धार्मिक दंगे फैलाकर आपको वोट लेना है, इसलिए आप ये कर रहे हो।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। 22 तारीख जिसे ऐतिहासिक दिन माना जा रहा है, जिस दिन राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की गई है, MODI जी द्वारा प्राण प्रतिष्ठा की गई है और सबसे जो भव्य मंदिर बनाया गया है MODI जी द्वारा, तो इस पे तमाम चीजें नजर आ रही हैं। इसी चीज से बातचीत कर लेते हैं, हमारे साथ चतुर्वेदी जी मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे, 22 दिन को बहुत ही ऐतिहासिक दिन माना जा रहा है और कहा जा रहा है जनता ये दिन याद रखेगी।
यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवति भारत अभ्युत्थानाम साधु नाम च विनाशाय दुष्कृता। इसका अर्थ जानती हैं? योगी राजकृष्ण ने कहा कि मैं अधर्मियों का नाश करने के लिए, धर्म को स्थापित करने के लिए किसी न किसी रूप में, किसी न किसी तरीके से जनहित में, जनता हित में, देश हित में और धर्म की रक्षा के हित प्रस्तुत रहूंगा। इन अधर्मियों ने अर्धनिर्मित मूर्ति, अर्धनिर्मित मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा उद्घाटन किया, जबकि हमारे चारों सनातन धर्म के धर्मगुरु शंकराचार्य का मत है, धर्म संगत है, वेद संगत है कि किसी भी अर्धनिर्मित मंदिर का उ-, जो है उद्घाटन या प्राण प्रतिष्ठा करना घोर पाप होता है।
उसको देखने के लिए बड़े-बड़े लोग जा रहे हैं, कंगना रनौत, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज जा रहे हैं उस तक को देखने, किसी को आपत्ति नहीं हुई है।
देखिए, जिस समय महाभारत में द्रौपदी का चीरहरण हुआ तो भीष्म पितामह भी मौजूद थे, द्रोणाचार्य भी मौजूद थे, कृपाचार्य भी मौजूद थे और धृतराष्ट्र भी मौजूद थे, कर्ण भी मौजूद थे और उनके पांचों पति भी मौजूद थे।
दुर्योधन और दुशासन ने कुकृत किया, लेकिन जितने लोग उस पाप के भागीदार बने थे सबका सत्यानाश हो गया।
हम्म, कैसे?
उन्होंने पाप में मौन सहमति प्रदान की, बोल नहीं पाए।
हाँ।
तो जितने लोग गए थे राम मंदिर या जो लोग भी मौन सहमति भी दे दिए, उनका पतन तो होगा, पक्का होगा।
हम्म, हम्म,
जिस प्रकार रावण सीता का हरण किया, विभीषण ने विरोध किया, विभीषण बचा, लेकिन पूरी लंका तहस नहस हो गई। पूरी लंका ने तो अपहरण नहीं किया था, रावण ने किया था।
तो मतलब क्या लग रहा है इसका भुगतान जनता को करना पड़ेगा?
इस देश को करना पड़ेगा, जो इसमें भागीदार होंगे वो भुगतेंगे।
हाँ।
जितने कथावाचक हैं, ये अमूमन वहां जो भागीदार बने थे, कसीदे पढ़ रहे थे देश के प्रधानमंत्री राजा बाबू के, और मोहन भागवत भी थे या जो भी और लोग थे, इनका इन लोग का अगला जन्म तो जान लीजिए कि बेकार गया है।
हम्म, मतलब आपने भविष्य देख लिया कि अगला जन्म बेकार ही होगा।
भाई 24 घंटा नहीं बीता, जब 24 घंटा नहीं बीता देश में भूकंप आ गया।
हाँ। हम्म,
इसका बता रहे हैं वैज्ञानिक, वहां केंद्र था।
तो भूकंप लाने वाले भाजपा सरकार के लोग थोड़ी ना हैं।
अच्छा ही बताइए, प्रकृति अपना खेल खेलती है तो ईश्वर की बिना मर्जी से होता है? नहीं होता है। इस देश में यह सत्य है, अब पूरी दुनिया में सत्य है कि जीवन मरण यश अपजस विधि हाथ।
हाँ।
तो ये बताइए, ईश्वर की दृष्टि जब उन्होंने गीता में साफ शब्दों में कहा है तो ईश्वर की ही लीला होगी। जिसने सूरज चांद बनाया, जिसने हवा बनाया, जिसने पृथ्वी का निर्माण किया, और उस राम को लाने की हैसियत आरएसएस और बीजेपी के नेताओं में है।
हम्म। उन्होंने अपने भाषण में कहा था MODI जी ने कि हम टेंट से उनको घर में ले आए हैं, अब टेंट में नहीं रहने देंगे उन्हें।
मैं ये पूछना चाहता हूं, उन्नीस सौ उनचास में वहां मूर्ति रखी गई, वो मूर्ति कहाँ है? कहाँ है? इंदिरा जी ने ताला खुलवाया, राजीव जी ने उसका शिलान्यास किया मंदिर का। उसके बाद ये अपना रथ फथ लेके निकले, जाके आडवाणी जी की दशा देख लीजिए। जो भाजपा को और फर्श से आस तक ले गए, आसमान तक ले गए, आज उन्हीं के पार्टी के लोग उनका सम्मान नहीं करते।
हम्म।
आप बता दीजिए कि मेरे कहने का प्राय यह है, किसी न किसी जो हम कर्म किए रहेंगे, जो हम पाप किए रहेंगे, उसका फल मुझे और मेरे औलादों को भी भुगतना पड़ता है।
हम्म, लेकिन राम मंदिर बना के कौन सा पाप कर दिया उन्होंने? इतना अच्छा काम करा है, लोग खुश हैं उनसे।
मैं ये पूछ रहा हूं कि कोई भी सनातन धर्म को मानने वाला हो, इस्लाम धर्म को मानने वाला हो, सिख धर्म को मानने वाला हो या क्रिश्चियन धर्म को मानने वाला हो, वो मकान बनवाता होगा कि खंडहर मकान में वो घर में जाकर के रोटी सब्जी या बनाना शुरू कर देता है? बिल्कुल नहीं होता किसी धर्म में नहीं।
आपने मंदिर देखा नहीं है क्या? वीडियोस पे वायरल हो रहा है और कह रहे हैं इतना बढ़िया मंदिर बना है, इतना भव्य मंदिर बना है।
आपने महाकाल मंदिर भी नहीं देखा है, वहां भी कॉरिडोर बना था, हवा के एक झोंके ने सप्तऋषियों की मूर्ति को ढाह दिया था। अभी 25 परसेंट बीस परसेंट भी नहीं बना है वो मंदिर। आ तुम अर्ध निर्मित मंदिर में चुनाव के चक्कर में, देश की जनता को या बनाने के चक्कर में आ इस तरह का तुम जो है कुकर्म कर डाले। ईश्वर तुम्हें माफ करेगा, तुम्हारी पार्टी को माफ करेगा। क्षमा चाहता हूं, इस पाप के जितने भागीदार होंगे, और चूंकि प्रधानमंत्री देश का गार्जियन होता है, उसके पाप की सजा देश को भी भुगतना पड़ेगा।
इस चीज़ से बातचीत करने के लिए हमारे साथ एक और शख्स मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे जिस तरीके से चतुर्वेदी जी कह रहे हैं कि अर्धनिर्मित मंदिर का निर्माण करना, इसका भुगतान जनता को भी करना पड़ेगा और साथ में जो भाजपा सरकार है उसको भी करना पड़ेगा?
देखिए, पहले तो हम एक चीज आपसे कहना चाहेंगे आपके चैनल के माध्यम से कि जितना हम लोग चर्चा मंदिर और मस्जिद पे कर रहे हैं, शायद एक देश के प्रधानमंत्री होने के नाते MODI जी की जिम्मेदारी मंदिर की नहीं, उससे ज़्यादा अगर यह चर्चा किसी यूनिवर्सिटी पर, किसी कॉलेज पर, देश में किसी फैक्ट्री पर होती कि कितनी फैक्ट्रियां बनवाया, कितने कॉलेज बनवाए, कितनी यूनिवर्सिटियां बनवाई उन्होंने, और धर्म पर हम केंद्रित राजनीति को ले, ले जाकर कर दिए हैं। क्या एक प्रधानमंत्री के रूप में इस देश के लोग, जो जहां लोकतांत्रिक व्यवस्था हो, सिर्फ मंदिर ही एक मुद्दा रह चुका है कि हम उसी पर चर्चा करें? और अगर उन्होंने मंदिर बनवाया है तो क्या इस देश की राजनीति या देश की व्यवस्था मंदिर के ही माध्यम से चलेगी? हम हम भी, मेरा नाम शशिनाथ उपाध्याय है, मैं जाति का ब्राह्मण हूँ, सनातनी ब्राह्मण हूँ। हम मंदिर का विरोध नहीं करते हैं, हम उसमें उसको जीते हैं, अपने अंदर जीते हैं। धर्म को मैं अपने अंदर जीता हूं, और धर्म धारण करने की चीज होती है, धर्म दिखावा करने की चीज नहीं होती है। MODI जी सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मंदिर का निर्माण हुआ है। अगर वास्तव में आप हिंदू थे, सनातनी थे, तो आपको यह कहना चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश आ चुका है, मंदिर का काम निर्माण हो रहा है, वो काम अब धर्म के लोगों का है, धार्मिक लोगों का है, धार्मिक उन सनातन के जो रक्षक हैं उनके जिम्मे आप दे दिए होते और उन शंकराचार्यों के जिम्मे दे दिए होते कि आप अब धर्म की रक्षा की जिम्मेदारी आपकी है। मेरी, मैं प्रधानमंत्री जैसे संवैधानिक पद पर बैठा हूं, इस पद पर बैठकर मैं एक धर्म और जाति विशेष की बात नहीं कर सकता। और आपने जैसा कहा कि चतुर्वेदी जी सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं, विषय यहां नहीं है। विषय यहां है कि अगर हम अपने को सनातनी कहते हैं तो सनातन किसी राजा के राज्य के अनुसार नहीं चलेगा। सनातन वह एक परंपरा है जो आदिकाल से चलती हुई आ रही है। इस देश में तो बहुत राजा आए, बहुत राजाओं ने राजा गए, बहुत लोगों ने धर्मों को नष्ट किया, लेकिन वो हमारे अंदर जिंदा रहा, इसलिए आज भी सनातन जिंदा है और आदिकाल तक जिंदा रहेगा।
लेकिन जन हाँ लेकिन जनता कह रही है कि जब मंदिर बनता है तो लोग इसका बवाल क्यों मचा देते हैं कि मंदिर बन रहा है, इसकी जगह कुछ और बनना चाहिए था।
नहीं नहीं, देखिए देखिए
लेकिन अगर मंदिर बन रहा है तो साथ ही साथ जो यूनिवर्सिटी, स्कूल, ये भी तो बन जाएंगे ना।
देखिए, एक चीज बता दें, मंदिर बनता है तो कोई बवाल नहीं है। ये बवाल प्रोपेगेंडा एक तैयार किया जाता है और वो किसके द्वारा किया जाता है आप भी जान रहे हो, जिसकी राजनीति पूरी की पूरी धर्म और मंदिर और मस्जिद पे टिकी है। मुद्दों के आधार पर राजनीति जिसकी नहीं है वह केंद्रित करता है और बवाल कराता है। आप एक चीज बताइए, क्या इसके इस देश में 22 तारीख के पहले दुर्गा पूजा नहीं होती थी, हनुमान पूजा नहीं होती थी, राम पूजा नहीं होती थी, रामनवमी नहीं मनती थी, या हम होली दीपावली नहीं मनाते थे? सारे अपने धर्मों के अनुसार सारे लोग मनाते थे। लेकिन जिस तरीके से 22 तारीख को नंगा सड़कों पर तांडव किया गया है और हर शहरों में किया गया है, गांव तक इनके कुछ लोग, आप उसको सौहार्दपूर्ण से मना, मनाओ ना। कौन मना कर रहा है? कौन मना कर रहा है? लेकिन गुंडाई करके मनाओगे, किसी को टारगेट करके मनाओगे? हम धर्म, हमने पहले कह दिया कि धर्म धारण करने की चीज है। अगर आप जिस धर्म की हूं, अगर मुस्लिम जो धर्म का है तो आपका धर्म यही कहता है कि उसकी मस्जिद पर ले जाकर आप वो झंडा टांग दो। यही दिख, ये, ये तो सीधे सीधे गुंडई हो रही है और संघ द्वारा और भाजपा द्वारा प्रायोजित गुंडई हो रही है।
मेरे कहने का तात्पर्य है कि अगर आपको मतलब कि एक प्रधानमंत्री के रूप में अगर आप हैं, लोकतांत्रिक प्रधानमंत्री के रूप में हैं, आप राजा नहीं इस देश के, पाँच साल के लिए चुने गए, जनता ने मत देकर चुना है आपको, और आप जब शपथ लिए हैं तो उस शपथ में हर धर्म हर जाति के स्वाभिमान और सम्मान की रक्षा की का शपथ आपने लिया है और सबके, सबको एक दृष्टि से देखने का शपथ आपने लिया है। तो क्या आप सिर्फ धर्म पर राजनीति करेंगे? आपकी नैतिक जिम्मेदारी है MODI जी, या आपकी पूरे भाजपा की नैतिक जिम्मेदारी ये बनती है कि अगर आपको जनता ने सत्ता सौंपा है तो आप उन मुद्दों पर क्यों नहीं बात करते हैं कि आपने दो करोड़ रोजगार दिए कि नहीं दिए, आपने इस देश में कितने कारखाने बनवाए, कितने यूनिवर्सिटी बनवाई, कितने लोगों को बेरोजगारी से निकाल कर रोजगार की तरफ आप ले गए। आप मंदिर का जिम्मा उस धार्मिक लोगों को दे दीजिए, मस्जिद का जिम्मा मौलवियों को जिम्मे दे दीजिए कि वो आपका विषय है। अपने धर्म की, अपने अपने धर्म की अपने इस देश में सब लोग अपनी रक्षा करें और सौहार्दपूर्ण वातावरण में एकजुट होकर मिलजुल कर रहें। क्योंकि आपको बांटना है, आपको इस देश में नफरत फैलाकर राजनीति करनी है, धर्म के नाम पर राजनीति करनी है, यह इससे जानती हैं क्या है? आप भी एक विद्वान पत्रकार हैं, आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जब देखेंगी तो बड़ा छिया लेदर हो रही है। और कहीं ना कहीं आप एक चीज देखिए कि आज के डेट में भारत की स्थिति, हम भले यहाँ की, यहाँ की मीडिया ये दिखलाती है कि विश्वगुरु बन गए हम और बहुत MODI जी के वजह से नाम हो गया है, लेकिन हकीकत यह है कि बांग्लादेश की स्थिति आपसे बेहतर, बेटर है। आप कंपटीशन अगर करना है, आज के दौर में अगर कंपटीशन करना है तो कंपटीशन उस बदलते हुए दौर में चीजों पे करिए जि-, जिससे कि हम AMERICA से आगे निकल जाएं, हम ऑस्ट्रेलिया से आगे निकलें। और मंदिर मस्जिद में फंसकर आपके रुपए की स्थिति कहाँ पहुंच गई है? आने वाले समय में स्थिति ये हो गई है कि आपके रुपए की तरफ नजर कोई डालने को तैयार नहीं होगा। आपके यहाँ महंगाई पर आप बात नहीं करते हो, आपके यहाँ दाल की कीमत क्या हो गई है, मतलब इंसान के जरूरत की चीजों पर जो सरकार का काम है उस पर आप चर्चा करो, और धर्म के नाम पर सरकार का काम नहीं है, वो धार्मिक उन महापुरुषों के जिम्मे छोड़ दीजिए, चाहे जिस भी धर्म के हों। हमारे, हम सनातनियों के सनातन को जिंदा रखने वाले हमारे शंकराचार्य हैं। अगर शंकराचार्य वहां कह दिए कि ये मुहूर्त नहीं ठीक है तो इसमें क्या कौन सा ऐसा वो होगा? दो महीना बाद अगर आप उस मुहूर्त के अनुसार करते तो क्या हो जाता। लेकिन कहीं ना कहीं 24 का चुनाव सामने है, आपको टारगेट करना है, हिंदू मुसलमान करना है, देश में जाति और धार्मिक दंगे फैलाकर आपको वोट लेना है, इसलिए आप ये कर रहे हो जो ये देश के लिए ठीक नहीं है।
तो क्या सही में जो MODI सरकार है धर्म की राजनीति चला रही है और एक समुदाय के पक्ष में ही बात करती है क्या वो?
दरअसल अब अब हिंदुओं में भी दो ग्रुप हिंदू हो गए हैं, एक संघी मानसिकता वाले हिंदू और दूसरे सनातनी हिंदू। अब टकराहट यहाँ हो गई है। हम शंकराचार्य को मानने वाले हैं और उनके जो गुंडे मवाली बलात्कारी संघी हिंदू घूम रहे हैं, जो चर्चों पर और मस्जिदों पर राम जी का झंडा फहरा रहे हैं, तो आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये हिंदुओं में ही भी भेदभाव पैदा कर रहा।
जिन्होंने राम मंदिर भव्य मंदिर बना दिया, आप उनको संघी हिंदू बोल रहे हैं।
किसने बना दिया? चौदह सौ करोड़ का घोटाला किया है बीजेपी और विश्व हिंदू परिषद और संघ ने मिला करके। जनता का पैसा है। MODI अपने घर से लाए थे, मोहन भागवत अपने घर से लाए थे। बात कर रही हैं। मंदिर बनवा दिया तो एहसान किया, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। इसमें मुकदमा लड़े हैं, चारों शंकराचार्य लड़े हैं और लोग लड़े हैं। तन बता देना मोहन भागवत कितने बार कोर्ट गए हैं या नरेंद्र MODI बतावे कितने बार कोर्ट गए हैं। पूरे मंदिर पर तुम्हारा अधिकार रहेगा। हाउ चंपत रायवा चोर, चंदा चोर, वो बकवासबाजी किए जा रहा है, उसका अगला जन्म भी बे, बेकार होगा। उसको संघी भाषा बोलता है। और नृपेंद्र मिश्रा जो है वही ना कार सेवकों पर गोली चलवाए थे। काहे लेके घूम रहे हो नृपेंद्र मिश्रा को? बड़का आए हैं लोग, ढोंगी हैं सब, देश के गद्दार हैं, देश के दुश्मन हैं, समाज के लिए कोढ़ है, कलंक है।
तो सीधे तौर पर आप देख सकते हैं कितना गुस्सा जनता में देखने को मिल रहा है कि अर्धनिर्मित मंदिर, मतलब जो कह रहे हैं कि MODI सरकार ने बनवा दिया, ये नहीं है, क्योंकि ये जो मंदिर बनाने वाले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था उनसे ही बना है ये मंदिर। और उसके बाद तमाम चीज़ें भी हुई कि भूकंप आ गया, इसको भी बताया जा रहा है कि अगर इस तरीके से वो राजनीति करके मंदिर को बनवाएंगे तो उसका भुगतान जो है वो जनता को करना पड़ेगा और खुद भाजपा सरकार को भी करना पड़ेगा। तो इस पूरी बातचीत पर आपकी क्या राय, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। कैमरामैन आशीष के साथ मैं NOORJAHAN, जनहित।